जय हिंद साथियों, नमस्कार। एक वीडियो मैं आप लोगों को बना रहा हूं तो आप लोगों का एक नैतिक जिम्मेदारी बनता है कि DRDO CEPTAM 10 का Syllabus क्या होगा। स्पेशली अगर मैं बात करूं यहाँ पे इंस्ट्रूमेंटेशंस के लिए और मैकेनिकल के लिए और इलेक्ट्रिकल एस्पिरेंट्स के लिए, ये देखिएगा आपको Syllabus यहाँ पे देखने को मिल रहा है। बेसिकली अगर इलेक्ट्रिकल के लिए ये आपको प्रॉपर Syllabus है, देखिएगा electrical circuit, field, signal system, electrical machine, power system, ये सारा आपको Syllabus मेंशन है। मैं इस वेबसाइट का लिंक आप लोगों को शेयर कर दूंगा। स्पेशली आज मैं इस वीडियो में बात करूंगा मैकेनिकल, किसको एग्जामिनेशंस की तैयारी करनी चाहिए। पूरा वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखनी देखना है आपको। वीडियो को लाइक भी करना है, शेयर भी करना है, कमेंट भी करना है, हमारे को मोटिवेशंस देने के लिए। जब हम आपको इतने सारे इन्फॉर्मेशंस और आप लोगों के लिए रिसर्च करते हैं तो आप लोगों की भी एक नैतिक जिम्मेदारी बनती है। सवाल मेरे दोस्तों ये है कि मैकेनिकल का Syllabus क्या होगा। तो मैकेनिकल का Syllabus थोड़ा सा ब्रॉड है और इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे कौन कौन से पोर्शन से क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं। Engineering mechanics, strength of material, theory of machine, vibration, और उसके बाद ही fluid mechanics, heat transfer, thermodynamics, engineering material, material metal casting, machining, machine tool and operations, inventory control और ऑपरेशन रिसर्च। तो जानने की कोशिश करेंगे पूरा का पूरा हम इस यहाँ पे कि एक्चुअल में Syllabus से ये सारा Syllabus है तो हमारा जो Syllabus से कौन से पोर्शन से क्वेश्चंस आ रहे हैं। देखिए जहां तक हमने रिसर्च किया और हमने पाया ये कि देखिएगा फ्लूइड मैकेनिक्स सेप्टम 9 वाले में हाईएस्ट वेटेज था 16 नंबर का, स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल का 12 नंबर का, थर्मोडायनेमिक्स का 11 नंबर का, आईसी इंजन का 8 नंबर का, थ्योरी ऑफ मशीन का 6 नंबर का, पावर प्लांट का 5 नंबर का, एचएमटी, आरएसी और मशीन डिजाइन और ऑटो कैड का 1 से 2 नंबर का क्वेश्चन। ये आपको सब्जेक्ट वाइज मैकेनिकल के टीयर 2 में पेपर था। सवाल यह है कि टीयर 1 के बाद आपका टीयर 2 का रिजल्ट आ जाएगा। मैंने आपको पहले भी अपडेट कर दिया था, दिसंबर के आसपास आपका रिजल्ट आ जाएगा। फिर उसके बाद जनवरी के एंड तक जिस तरह से DRDO बहुत तेज़ी से एग्जामिनेशंस को कंडक्ट करा रहा है, इस बार का ट्रेंड थोड़ा सा बदल गया है, तो आप लोग प्री प्लान रहिएगा। आपको पहले से अपनी प्रिपरेशंस करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, हालांकि आप स्वतंत्र हैं, आपको कब तैयारी करना है कब नहीं करना है, आप कंप्लीटली स्वतंत्र हैं। बट मेरा सलाह मानिए तो जिस तरह से टीयर 1 में आप लोगों के साथ थोड़ी सी जल्दीबाजी हुई, अगर टीयर 2 में भी अगर आपके साथ जल्दीबाजी होगी तो उसमें थोड़ा सा आपको घाटा होगा। अभी से अपनी प्रिपरेशंस करना है और मुझे जहां तक लगता है कि इन सब्जेक्टों को आपको अच्छे से तैयार करना पड़ेगा। कुछ लोग माइट भी तैयार कर लिए होंगे, कुछ लोग नहीं भी तैयार किए होंगे, तो आप इंजीनियर्स अड्डा के एप्लीकेशंस का हेल्प ले सकते हैं और डेफिनेटली वहां पर डेडिकेटेड कॉन्सेप्ट की क्लासेस चल रही हैं और टीयर 2 का डेडिकेटेड बैच भी आएगा जो कोशिश किया जाएगा 2 से 2.5 महीने में लाइव प्लस रिकॉर्डेड फॉर्मेट में होगा। वो हम आपको कुछ सब्जेक्ट उसमें लाइव पढ़ा देंगे, कुछ सब्जेक्ट आपको रिकॉर्डेड पढ़ा देंगे, जो कि मैकेनिकल के महापैक का पार्ट होगा। तो जिनके पास मैकेनिकल का महापैक होगा उनको सोचने की ज़रूरत नहीं है, है ना। और जिनके पास नहीं होगा वो बैच लेकर के अपनी प्रिपरेशंस कर सकते हैं। आज की डेट में मैं आपको बता दूं, टीयर 2 एक आपको भी पता है टीयर टू का अगर एग्जामिनेशन पैटर्न की बात करोगे तो ये पूरा का पूरा अपना सिस्टम है वहाँ पे टीयर टू का, जो कि हंड्रेड क्वेश्चंस होगा, हंड्रेड मार्क्स के नाइन्टी मिनट के होगा, और यही आपका सिलेक्शन का फैक्टर डिसाइड करेगा। सिलेक्शन फैक्टर यही आपको डिसाइड करेगा। तो आपको अपनी प्रिपरेशंस करना चाहिए। वन इज टू एट के रेशियो में हमारा टीयर टू में आपको बुलाया जाएगा। टीयर वन आपको पता है, चाहे जितना नंबर डालो, just an part of screening होगा। जो हमारा रिजल्ट डिसाइड करता है वो टीयर टू डिसाइड करेगा। तो गाइस मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स और इंस्ट्रूमेंटेशन के बच्चे, नंबर ऑफ वैकेंसी ठीक ठाक है डिप्लोमा के, आप चाहो तो अपने सिलेक्शंस को सिक्योर कर सकते हैं अगर आपने डेडिकेटेड प्रिपरेशंस की। मैं देखो क्या है यार कि मैं आप लोगों को रिसर्च करता रहता हूं, आप लोगों के लिए, आपके लिए नॉलेजफुल इन्फॉर्मेशन देता रहता हूं, ताकि जो बच्चा सोया हुआ है उसको जगाऊं, और अगर हमारे वीडियोस के माध्यम से उसको इन्फॉर्मेशन मिली और वो कम से कम इतना तो पता कर ले कि भाई DRDO में ये सारी चीज़ें आर के मिश्रा ने रिसर्च की है, आप लोगों को मैंने दिया है। तो अब आप लोगों के मन में सवाल होगा कि आपने अपनी प्रिपरेशंस कैसे करना है। तो देखो मैं आपको बेस्ट सजेशन दूंगा कि अपने रिस्पेक्टेड ब्रांच का महापैक ज्वाइन कर सकते हैं, सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल का, और उसमें DRDO CEPTAM 1 का पहला बैच, 2.0 बैच और टीयर टू का बैच, सारा चीज़ मिलेगा। और ऐसा नहीं, टेस्ट सीरीज भी मिलेगी, ई बुक भी मिलेगा, और हर एक एग्जामिनेशन की आपको बैचेस मिलेगा। जैसे मैकेनिकल का महापैक है तो मैं आपको बता देता हूँ, महापैक ऐसा भी नहीं बहुत महंगा है। हालांकि एक बात बताऊँ, आप वीडियो को लाइक करके स्किप भी कर सकते हैं प्लीज़। जो लोग कोर्सेज में इंटरेस्टेड नहीं हैं या जिन्होंने ऑलरेडी प्रिपरेशंस किया है, आप स्किप कर सकते हैं। मैं आपको अगेन बताऊं, हमारी कंपनी की पॉलिसी है, हम बड़े बड़े सेलिब्रिटी को हायर नहीं करते हैं कोर्सेज को प्रमोट करने के लिए। हम लोग खुद ही एक अपने आप में सक्षम है आप लोगों को इन्फॉर्मेशन पहुंचाने के लिए। तो प्लीज़ हमारे कोर्स की प्राइसेस इसीलिए कम होता है कि हम टीचर्स मिलकर के कोर्सेज को प्रमोट करते हैं, हम सेलिब्रिटी के माध्यम से कोर्सेज को प्रमोट नहीं कराते हैं। तो प्लीज़ मैकेनिकल के महापैक को इनरोल्ड करते हैं तो आप लोग प्लीज़ यहाँ पे सभी एग्जामिनेशंस की live class, test series, video solution, revision batches, recorded video और एसएससी, आरआरबी, DRDO सारे एग्जामिनेशंस के बैचेस इसमें कवर होते हैं। और DRDO का भी दो चार दिन में बैच आ जाएगा तो वो भी इसमें मिल जाएगा। वो बैच अराउंड पच्चीस सौ छब्बीस सौ को पड़ेगा और ये आपको पैंतीस सौ का। इसमें सब कुछ है यार। यहाँ पे कोड बस लगाना है ज्वाइन करते समय, आपको तो हालांकि पता है यार, आपको वाई टू जीरो वन कोड ही लगाना होता है ज्वाइन करते समय। बस Y two zero one code लगाइए और आपका DRDO में ऑफिसर्स बन जाइए। तो ये देखिएगा छत्तीस सौ को पड़ रहा है, एप्लीकेशन से ये पैंतीस सौ को पड़ेगा। तो जाइएगा एप्लीकेशन में वाई टू जीरो वन और कोड यूज कर दीजिएगा, ठीक है। अगर मैकेनिकल का ब्रांच हो, चाहे सिविल ब्रांच हो, चाहे इलेक्ट्रिकल, कोड आपको यही यूज करना है। तो थैंक यू। अगर आप लोगों को इन्फॉर्मेशन हमारी अच्छी लगी तो आप लोग प्लीज सेशंस को लाइक कर दीजिएगा और मेरी तरफ से बस यही बने रहिए मेरे साथ। और आप लोगों को मंडे से ज़बरदस्त क्लासेस भी आप लोगों को कंसेप्ट की शाम को सात बजे सिविल और मैकेनिकल के लिए मैं शुरू कर रहा हूं दोस्तों। थैंक यू. अब प्लीज़ एक वीडियोस पे लाइक तो आप लोगों के लिए बनता है, सारे इन्फॉर्मेशन जो मैंने आप लोगों के लिए कन्वे किया। अब प्रिपरेशंस को स्टार्ट कर दो। अगर आपके मार्क्स एज पर द कल मैंने जो कट ऑफ बताया है उस रेंज में आ रहे हैं, उसके ऊपर आ रहे हैं, मैं उसका लिंक भी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। Thank you.